नमस्कार दोस्तों, आज का ये वीडियो हमारा जो है adenium के ऊपर है। Adenium care winter season start हो चुका है और उसमें हम adenium की क्या केयर करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको ये सभी चीज़ें बताना चाहूँगा कि इस समय जो है हमारे पौधों में बहुत फ्लावरिंग हो रही है और लगभग जो है सभी पौधे हमारे फूलों से भरे हुए हैं। जैसा कि आप सभी को दिख रहा होगा कि जिन पौधों में हमारे पूरे साल भर भी फ्लावरिंग नहीं हुई, उनमें भी अब फ्लावरिंग हो रही है, क्योंकि हमारे जो है adenium अब सोने की तरफ बढ़ रहा है, मतलब स्लीपिंग मोड में, मतलब डॉर्मेंसी में जा रहा है। तो दोस्तों, पानी देने वाली बात होती है तो मैं आपको पहली चीज़ बता दूं कि अगर आप प्रूनिंग करना चाहते हैं तो अब प्रूनिंग मत करिएगा, क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है। प्रूनिंग करेंगे हम फरवरी एंड में, ठीक है। अभी जो फ्लावर्स आ रहे हैं उनके आप मज़े लीजिए। सेकेंडरी चीज़ क्या होती है कि आपके प्लांट को जितना ज़्यादा सनलाइट मिल सके उतना ज़्यादा जो है सनलाइट में आप रख सकते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ में बताऊं, जो पीली पत्तियां इसकी गिर रही हैं ना, तो डरने की बात नहीं है, वेदर चेंज है, इसकी सारी पत्तियां गिर जाएंगी और ये एकदम नेकेड हो जाएगा, ठीक है, एक भी पत्ती इस पर नहीं रहेगी। तो इसमें कोई चिंता करने की बात, कोई परेशानी की बात नहीं होती है। और जैसे ही जो है सर्दियाँ ख़त्म होंगी, गर्मियाँ शुरू होंगी, तो फिर से जो है दोबारा इसमें नई पत्तियाँ और नई ग्रोथ आनी शुरू हो जाएगी। दोस्तों, हमारे जो पौधे होते हैं उनमें पूरी तरह से जो है ये फूल वगैरह लगे हुए हैं और इनमें जो है देखिए आपको बताऊं कि देखिए सीड पॉड भी लगे हैं। तो सीड पॉड हमारे जो हैं अगर मैच्योर हो जाते हैं, पूरी धूप में रखूँगा तो ही मैच्योर होंगे, नहीं तो ये पूरी विंटर्स भी लगा सकते हैं मैच्योर होने में। तो देखिए इसमें जो है सबसे पहली चीज़ होती है कि जब तक पौधों पर पत्तियां हैं तब तक आप हल्का फुल्का वाटरिंग जो है इस पर कर सकते हैं, पानी स्प्रे से आप दे सकते हैं। आप नीचे देख सकते हैं सॉइल गीली है, मैंने पानी दिया हुआ है और बहुत ज़्यादा पानी नहीं दिया क्योंकि सॉइल देखिए ऊपर तक भरी हुई है। और ये हमारे जो है ग्राफ्टेड वाला है, जो हमने अरेबिकम पे ओबेसम की ग्राफ्टिंग की थी, उसकी एक फ्लावरिंग यहाँ पर हो गई है। देखिए यहाँ पर जो है दोनों ग्रोथ, जो दोनों हमने सियान लगाए थे, दोनों सक्सेसफुल हैं। और ये देखिए फ्लावरिंग हमारी स्टार्ट हो चुकी है। आप देखेंगे कि इसमें जो है ब्रांच कितनी बड़ी है, देखिए, और फ्लावर कितने हैं। तो दोस्तों ये ट्रिक हमने अपनाई, ये एक ऐसी ट्रिक है कि कहेंगे कि एक जो है सुंदर आत्मा को एक मजबूत शरीर मिल गया है। तो अगली बार जब फ्लावरिंग होगी ना तो पूरा का पूरा प्लांट हमारा फूलों से ही भरा रहेगा। तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा कैसा लगता है देखने में। और ये छोटा वाला देखिए जो आपके सामने ग्रा-, ग्राफ्ट किया था ये लास्ट वीडियो में, ये भी आपको दिख रहा है। सभी सक्सेसफुल हैं, सभी ग्राफ्टिंग अच्छे से हो गई हैं और उस ग्रोथ जो है स्टार्ट हो रही है, क्योंकि winter सीजन स्टार्ट हो गया इसलिए ग्रोथ उतनी तेज़ नहीं है। और इस समय देखिए मैं रिपोर्टिंग भी नहीं करूँगा। ये देखिए ये गमला हमारा जो है फट गया है, लेकिन मैं रिपोर्टिंग नहीं करूँगा। इस समय रिपोर्टिंग करना थोड़ा रिस्की होता है, इसलिए रिपोर्टिंग भी नहीं करूँगा। तो रिपोर्टिंग वगैरह भी नहीं करना है आपको, ध्यान रखिएगा। और हाँ, plants को आप सॉइल से बाहर निकालने का कहते हैं। प्लांट को अगर सॉइल से बाहर निकालना है तो आप देख लीजिए किस तरह के प्लांट को आप सॉइल से बाहर निकाल सकते हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये होती है कि प्लांट मैच्योर रहेगा तो आप उसको सॉइल से निकाल सकते हैं, ठीक है। और कम मैच्योर मतलब सीडलिंग स्टेज पे है तो आप उसको सॉइल से मत निकालिएगा। सीडलिंग जो है विंटर्स में भी ग्रोथ होती रहती है उनकी, हल्की हल्की जो है सही, लेकिन ग्रोथ होती रहती है। अब देखिए यहाँ पर जो है आपको ये प्लांट जो दिख रहा है इसको आप निकाल के रख सकते हैं। इसकी देखिए कॉर्टेक्स मोटा सा है, ठीक है, और ये पूरी winter जो है आपका बिना सॉइल के रह सकता है। लेकिन अगर मैं बात करूँगा छोटे प्लांट की, ठीक है, जैसे मान लीजिए ये सीडलिंग है, अगर मैं इसको निकाल के रख दूंगा तो ये सीडलिंग जो है हमारी ख़राब हो जाएगी। देखिए अभी भी थोड़ी थोड़ी पतली दिख रही है क्योंकि इसमें वाटरिंग नहीं किया था। तो जो सीडलिंग्स होती हैं उनमें आप हल्की हल्की वाटरिंग करते रहिएगा और एन पी के जो है ज़ीरो बावन चौंतीस या उन्नीस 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 आप दे सकते हैं, अच्छी तरह से ग्रो होती रहेंगी वो। थोड़ा थोड़ा वाटरिंग दीजिए, आप फुल सनलाइट में रखिएगा। ये देखिए इसकी सॉइल दिखाऊँ आपको, ये जो है पूरी तरह से हमारा प्लांट अभी डॉर्मेंसी में नहीं गया है। जब तक सारी पत्तियां इसकी गिर नहीं जाएंगी तब तक इसको डॉर्मेंसी में नहीं जाना मानेंगे। अब धीरे धीरे स्टार्ट हुई है पत्तियां येलो होना, येलो होने के बाद गिरेंगी, उसके बाद ही ये डॉर्मेंसी में जाएगा। तो दोस्तों ये कुछ केयर्स हैं जो मैंने आपको बताई हैं। करता हूँ वीडियो पसंद आई है, पसंद आई है तो लाइक शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। अगर आपके कोई और सवाल होंगे तो मैं आगे की वीडियो में आपको जो हूँ उसकी जानकारी देने का प्रयास करूँगा। तो आज के लिए बस इतना ही था, फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।